Welcome to my channel friends, और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Subwoofer Filter Circuit और उसका PCB वगैरह भी मैं आपको बताऊंगा। इस तरीके के बहुत सारे सर्किट आपने देखे होंगे, लेकिन आज मैं जिस तरीके से आपको इस फिल्टर को डिज़ाइन करना और बनाना सिखाऊंगा उसको देखने के बाद आप इस फिल्टर को खुद ही मॉडिफाई कर सकते हैं और उस तरीके की सहायता से आप खुद से ही अपने subwoofer के लिए एक सूटेबल फिल्टर सर्किट बना सकते हैं। और बहुत ही सिंपल और बहुत ही इफ़ेक्टिव सर्किट है ये। तो आइए चलिए देखते हैं कि किस तरीके से काम करता है और क्या इसकी थ्योरी है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको सर्किट बनाना सिखाऊं, मैं आपको बता दूं कि subwoofer फिल्टर की ज़रूरत हमें क्यों होती है। अगर आप मेरे पुराने वीडियोस देखेंगे तो वहां पर मैंने आपको बताया है कि हमारा कोई भी स्पीकर, वूफर या ट्वीटर एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर काम करने के लिए बना होता है। नॉर्मल ऑडियो सिस्टम्स में हम फुल रेंज स्पीकर्स का यूज़ करते हैं, यानी कि एक ही स्पीकर आपका बेस, ट्रेबल और मिड सारी फ्रीक्वेंसीज को देता है। लेकिन जब इस तरीके का स्पीकर हम यूज़ करते हैं तो उसकी इफ़िशियंसी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं हमें मिलती है। अगर एक स्पीकर या वूफर जो कि किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को डिलीवर करने के लिए बनाया गया है, सपोज कीजिए कि ये एक subwoofer है, इसकी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी 65-67 हर्ट्ज़ तक की है, तो अगर इसके आसपास की फ्रीक्वेंसी हम इससे जनरेट कराएं, यानी कि वही 65-67 हर्ट्ज़ की, तो ये subwoofer या वूफर बहुत ही इफ़िशियंटली काम करेगा और इसकी परफॉर्मेंस कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। और because ये एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रेंज में काम करेगा जिसके लिए डिज़ाइंड है, तो डिस्टॉर्शन भी हमारा काफ़ी कम हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो मेरा क्रॉसओवर का एक वीडियो है और एक स्पीकर कैसे सेलेक्ट करें, इन दोनों वीडियोस को अगर आप देखेंगे तो आप ज़्यादा डिटेल में समझ सकेंगे कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के लिए ही एक पर्टिकुलर स्पीकर हम क्यों यूज़ करते हैं। और सपोज़ कीजिए कि आपके पास एक subwoofer है और आप इसको एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे चलाना चाहते हैं, तो आपको ऑडियो स्पेक्ट्रम में से उस फ्रीक्वेंसी को छांटना पड़ेगा, यानी कि फ़िल्टर करना पड़ेगा। और वही काम ये सर्किट करता है, यानी कि हमारी जो टोटल ऑडियो फ्रीक्वेंसी है 20 हर्ट्ज से लेके 20 किलो हर्ट्ज तक की, उसमें से इस subwoofer के हिसाब से इस फ्रीक्वेंसी को फ़िल्टर करता है और बूस्ट वगैरह भी करता है। और फिर हम इस स्पीकर को एम्पलीफायर की हेल्प से देते हैं, तो ये स्पीकर या वूफर हमारा बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। और इसका अगर आप यूज़ करते हैं तो आपके पास जो ऑर्डिनरी ऑडियो सिस्टम है उसमें एक बहुत अच्छा लो एंड यानी कि बेस फ्रीक्वेंसी बहुत अच्छी आप डाल सकते हैं, जिससे आपको ऑडियो बहुत भरी भरी लगेगी। आइए देखते हैं कि ये subwoofer filter circuit किस तरीके से बनाया गया है। इसके लिए हमें चाहिए दो ऑप एम्प, और दो ऑप एम्प आपको एक ही IC में मिल जाएंगे, चाहे 4558 ले लीजिए, 5532 IC ले सकते हैं आप, TLO72 IC भी आप ले सकते हैं। इसमें सभी के अंदर दो ऑप एम्प होते हैं और सभी का कॉन्फ़िगरेशन एक ही तरीके से होता है, यानी कि पिन कॉम्पैक्टिबिलिटी भी होती है। तो पिन नंबर्स मैंने लिख दिए हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो ऑप एम्प को हमें पावर देनी है। अगर आप मेरे पहले वाला ऑप एम्प वाला वीडियो देखेंगे जिसमें मैंने ऑप एम्प को किस तरीके से ऑपरेट कराते हैं काफ़ी डिटेल में बताया है, तो उससे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पिन नंबर 8 पर हम प्लस सप्लाई देंगे, यानी कि प्लस ट्वेल्व वोल्ट।
और पिन नंबर फोर पे माइनस ट्वेल्व वोल्ट, तो ये दे दिया। और पिन नंबर एट और फोर से ग्राउंड के साथ एक Capacitor हम लगा देते हैं छोटी वैल्यू का 0.1 का। तो इससे क्या होता है कि ऑप एम्प हमारा ऑसिलेशन नहीं करता है। इसके बाद अब हमें इनपुट सिग्नल देना है, तो पिन नंबर दो पर इनपुट हम देते हैं। यहाँ पर मैंने पिन नंबर टू पर एक Resistance ऐड कर दिया और इस Resistance की वैल्यू कोई क्रिटिकल नहीं है, मैंने मान लीजिए 33K रखा। और because हमारा इनपुट लेफ्ट और राइट से आता है इसलिए हमें Resistance भी दो लगाने पड़ेंगे। वैसे बेस के लिए दो Resistance या लेफ्ट राइट से दिल लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बेस दोनों चैनल में इक्वल होता है, फिर भी कुछ लोग दोनों चैनल से लेना प्रीफर करते हैं, इसलिए चलिए हम यहाँ पर एक Resistance और लगा देते हैं। ये देखिए एक Resistance इसके पैरेलल में लगा दिया और दोनों को यहाँ पर जोड़ दिया। ये भी 33K का होगा, तो यहाँ पर हमारा लेफ्ट इनपुट आ जाएगा और यहाँ पर हमारा राइट इनपुट आ जाएगा। और because हमें कुछ गेन चाहिए, जैसा कि मैंने आपको ऑप एम्प की वीडियो में बताया है कि अगर ऑप एम्प का आउटपुट उसके इनपुट से आप जोड़ते हैं तो जो भी Resistance के थ्रू जोड़ते हैं उसी Resistance से डिसाइड होता है कि कितना गेन रहेगा। और because हमें वेरिएबल गेन चाहिए, इसका फिक्स्ड गेन नहीं चाहिए, इसलिए हम एक वेरिएबल Resistance पिन नंबर एक और दो के बीच में जोड़ देते हैं। तो ये 100 के का मैंने वेरिएबल Resistance लगा दिया। तो इसका गेन किस तरीके से आता है, इसका गेन जो है वन प्लस फीडबैक Resistance को लिखते हैं और ये इनपुट Resistance 33, तो लगभग 4 यानी कि 4 इसका गेन आ जाएगा, 4 गुना ये आपके गेन को बढ़ा देगा। तो ये हमारा गेन प्लस मिक्सिंग स्टेज इस ऑप एम्प से बन गया। और इसी के पैरेलल में एक हम छोटा सा Capacitor लगा देते हैं, ये देखिए। तो इसकी वैल्यू कोई क्रिटिकल नहीं है, 47 P F, 39 P F, 33 P F। इसकी ज़रूरत सिर्फ इतनी है कि बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी जो कि हमें फाइनली फ़िल्टर करनी ही है वो आगे मत जा पाए। तो इसको अगर आप 39 पी एफ लगाते हैं, ये एक फर्स्ट ऑर्डर का एक्टिव फिल्टर बन जाता है। फर्स्ट ऑर्डर के लिए फ्रीक्वेंसी का फार्मूला होता है F C equal to one upon two pi R C. तो सारी चीज़ें अगर आप इसमें रखेंगे वैल्यू, are आपको ओम में रखना है और सी फेराड में रखना है, तो आपको पता चलेगा कि 12 किलो हर्ट्ज इसकी कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है इस सर्किट की, यानी कि 12 किलो हर्ट्ज से ऊपर की फ्रीक्वेंसी कोई आगे नहीं जाने देगा। तो ये हमारा मिक्सर और यहाँ से हमारे पास गेन भी आ गया। तो ये एक पार्ट हमारा हो चुका है। अब मेन आगे जो हम यूज़ करेंगे जिस सिस्टम को, उसको हम बोलते हैं Sallen Key फिल्टर। इस ऑप एम्प के आउटपुट को दूसरे ऑप एम्प के इनपुट पे मैंने दे दिया। ये Sallen Key मैं बनाने जा रहा हूँ, देखिए। और यहाँ पर because यहाँ पर सारी फ्रीक्वेंसीज आ रही है, सिर्फ 12 किलो हर्ट्ज से ऊपर की हटी थी और हमें और कम करनी है, तो यहाँ से एक Capacitor मैंने ग्राउंड में डाल दिया। ये पूरा सर्किट बहुत ही वेरिएबल है, मैं आपको बता दूंगा, आप अपने हिसाब से इसमें एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो वैल्यू पर आप बहुत ज़्यादा मत जाइए, किस तरीके से बना है देखिए। तो इस Capacitor से जो भी हाई फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आ रही थी वो ग्राउंड में हमारी चली गई। तो देखिए मैंने इनपुट और आउटपुट जोड़ दिया तो इसका गेन एक हो गया। सालेन की मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि बहुत ही सिंपल होता है और बहुत ही इफेक्टिव होता है। यहाँ पर अगर आप एक Capacitor लगा देते हैं तो ये फिल्टर आपका बन गया और यहाँ से आउटपुट मिल जाएगी। आउटपुट आप 100 Ohm 220 Ohm के थ्रू ले सकते हैं और डायरेक्टली भी आप आउटपुट ले सकते हैं, चाहिए तो एक Capacitor भी आप लगा सकते हैं। आप इसको R1 मानिए और इसको R2 मानिए। तो सालन की का फार्मूला अगर मैं आपको यहाँ बताऊंगा तो मुश्किल हो जाएगा आपको। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप गूगल में second order Sallen Key calculator करके डालिए तो आपको आ जाएगा। और आप यहाँ R1, R2 और ये C1 और ये C2, इसकी वैल्यू आप डालेंगे तो कितनी फ्रीक्वेंसी ये फिल्टर करके निकाल रहा है ये आपको मिल जाएगा। ये अभी यहाँ पर 4.7 है और ये 4.7 है और ये 0.22 है और ये 0.47 है। अगर आपको कोई फिक्स फ्रीक्वेंसी चाहिए तो आप इसको इसी तरीके से यूज़ कीजिए, बट हमें अपने subwoofer की फ्रीक्वेंसी पता नहीं होती है, इसलिए हमें अगर कोई ऐसा फिल्टर मिल जाए जिसकी फ्रीक्वेंसी वेरिएबल हो तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो वेरिएबल करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि इसी के बीच में एक वेरिएबल Resistance इंड्यूस कर देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने लगा दिया और ये लगा दिया, ये वेरिएबल मैंने लगा दिया। ये स्टीरियो Potentiometer लेना है आपको। अब ये वेरिएबल हो जाता है और इसको जब आप कम से ज़्यादा करेंगे तो ये 33 हर्ट्ज से लेकर 105 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी देगा। मैंने कुछ कैलकुलेशन यहाँ पे करके रखे हैं। ये Potentiometer आप 10K का लीजिए, तो आपके पास जो भी Potentiometer मिलता है वो और जो भी Capacitor मिलता है वो, इन दोनों की वैल्यू आप रख के कैलकुलेटर में निकाल सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए दो तीन कॉम्बिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। सपोज कीजिए कि आपका वेरिएबल Potentiometer 10K का है, तो 10K के साथ 0.47 और 0.22 का अगर आप Capacitor यूज़ करेंगे तो आपको 33 से लेके 105 हर्ट्ज तक का मिलेगा। दूसरा कॉम्बिनेशन है, मान लीजिए आपने ये 22K का Potentiometer ले लिया और सेम Capacitor वैल्यू है, तो आपको 18 हर्ट्ज से लेकर 105 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी मिलेगी। अगर आपने दोनों Capacitor 0.22 के कर दिया, यानी कि ये भी 0.22 का है और ये भी 0.22 का है और ये Potentiometer 10K का है, उस कंडीशन में आपको मिलेगा 49 से लेके 153 हर्ट्ज तक का। और सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन जो मुझे समझ में आया वो कॉम्बिनेशन है, इसको आप रखिए 0.1 माइक्रोफैराड का और इसको भी आप रखिए 0.1 माइक्रोफैराड का, Potentiometer को रखिए आप 47K का। तो इस कंडीशन में आपको 27 हर्ट्ज से लेकर 307 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी आपको देगा। तो ये वाला कॉम्बिनेशन मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये पिन नंबर थ्री जो है पहले ऑप एम्प की, ये ग्राउंड से रहेगी, ये मैं दिखाना भूल गया था। तो ये रहा कंप्लीट सर्किट। यहाँ से आपका इनपुट जाएगा, यहाँ से आप gain control कर सकते हैं, यहाँ से आप इसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं और यहाँ से आप आउटपुट ले लेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये है इसका PCB board, बहुत ही सिंपल है। इसमें इनपुट के लिए कनेक्टर दिए हुए हैं, पावर सप्लाई के लिए कनेक्टर दिए हुए हैं और आउटपुट के लिए कनेक्टर दिया हुआ है। और ये PCB भी हैंडमेड है और, और टोनर ट्रांसफ़र मेथड से बनाई गई है। मैंने लेज़र प्रिंटर से प्रिंट ले लिया, उसके बाद इस PCB पर इसको चिपका दिया और आयरन से प्रेस कर दिया। ये सारा मेथड आपको इंटरनेट में मिल जाएगा। अगर आपको डिटेल में चाहिए होगा तो आप बोलिए कमेंट में, मैं आपको बना के भी दिखा दूंगा। जैसे सबसे पहले जंपर लगाते हैं तो देखिए फोर जंपर्स हैं इसमें, तो चार जंपर मैंने लगा दिया। फिर उसके बाद Resistance लगाते हैं तो ये Resistance हमारे इनपुट और आउटपुट के लग गए। उसके बाद हमारा एक Capacitor लग गया और ये IC बेस पर मैंने लगाई है। मैं डिफरेंट टाइप की ऑप एम्प लगा के चेक कर सकता हूँ कि किससे क्या परफॉर्मेंस मिल रही है। और ये डुअल Potentiometer मैंने एक लगा दिया। तो ये PCB हमारी बन गई है और आइए अब हम इसको टेस्ट करते हैं, देखते हैं कि कैसा ये काम करता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए डुअल पावर सप्लाई। तो जैसा मेरे पास ये है, इसमें प्लस माइनस ट्वेल्व वोल्ट आता है, तो यहाँ मैंने लगा दिया, रेड वाला प्लस है। एक ये क्लास डी का बोर्ड है, इसका रिव्यू आप देख चुके हैं। तो इसमें एक चैनल में मैंने स्पीकर जोड़ा है और दूसरे चैनल में बूफर जोड़ा है, और इसका एक चैनल मैं फुल रेंज में यूज़ करूँगा और दूसरे चैनल पर Subwoofer. देखिए इसका आउटपुट यहाँ पर है, तो ये देखिए आउटपुट मैंने लगा दिया और इसके आउटपुट से मैं दे देता हूँ आपका, इसको बोर्ड को इनपुट दे देता हूँ। ये देखिए इनपुट मैंने दे दिया इसका, तो इसका इनपुट भी कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए इस बोर्ड को इनपुट भी मिल गया। तो सबसे पहले मैं आपको सिर्फ बेस बजा के दिखाऊंगा, और because बेस बहुत क्लियर नहीं मोबाइल में रिकॉर्ड होता है, तो मैं आपको फुल रेंज भी इसके साथ आपको बजा के दिखाऊंगा और बेस को कम ज़्यादा करके दिखाऊंगा, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कि किस तरीके से ये काम कर रहा है। अब आप हेडफोन लगा लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वैसे क्लियर पता नहीं चलता है।
सबसे पहले मैं सिर्फ वूफर चला के देखता हूँ। तो ये सर्किट हमारा ऑन हो चुका है और Gain देखिए मैं बढ़ाता हूँ। ये हमारा फ्रीक्वेंसी कंट्रोल है। तो because बेस सिर्फ क्लियर नहीं आता है तो मैं इसमें ये वाला भी इनपुट दे देता हूँ ताकि आपको स्पीकर की भी आवाज़ साथ में सुनाई दे। अब आपको क्लियर हो रहा होगा। काफी खतरनाक बेस आ रही है। देखिए Gain कम कर देता हूं।
देखिए अब गेन बिल्कुल जीरो हो गया है। ये सिर्फ मिड रेंज और ट्रेबल है। अब देखिए गेन काफी जबरदस्त बेस है, काफी ज्यादा है। बिकॉज ये एम्पलीफायर 100 वाट का है और ये स्पीकर बहुत ही कम वाट का है, तो ये तुरंत उड़ जाएगा। बट थ्रो आप देख ही रहे हैं, मैं गेन कम कर देता हूँ। तो ये सब वूफर फिल्टर आप यूज कीजिए, बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा, लेकिन संभाल के, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही बेस है और अगर आप ध्यान से यूज़ नहीं किया आपने तो आपका एम्पलीफायर या वूफर वगैरह उड़ भी सकता है। तो गेन वगैरह कंट्रोल में ही रखें आप इसका। जैसे आप देख रहे हैं कि इस स्पीकर पे बहुत भारी पड़ जा रहा है ये, थोड़ा सा भी गेन देने पर। देखिए वॉल्यूम तो बहुत ही कम है। और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया है कि किस किस Capacitor वैल्यू के साथ क्या क्या इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पांस रहता है, तो आप अपने हिसाब से Capacitor चेंज करके इसकी फ्रीक्वेंसी चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप ये Subwoofer filter Circuit यूज करेंगे और कोई भी क्वेरी अगर आपकी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिए और मेरा चैनल भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी के साथ दोस्तों, ओके एंड बाय।